रहीम अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं मेरे यूट्यूब फैमिली? देखिए, आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी लेके आए हैं, जो दाल की है। ये मेरे पास kali masoor ki dal है। ये है ढाई सौ ग्राम। इसको जो है भिगो देंगे दस मिनट के लिए और फिर अच्छे से धो के इसको हम उबाल लेंगे। तो ये जो है, देखिए, भीग गई है। अब हमने इसमें दालचीनी और एक बड़ी इलायची और तेज़ पत्ते और थोड़ा सा नमक, ज़्यादा नहीं, थोड़ा नमक डाल के फिर पानी डाल के हम इसको पका लेंगे। दो तीन सीटी में अच्छे से गल जाती है। अब हमने एक कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई में जो है डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे। तेल खूब अच्छा गर्म हो जाएगा तो इसमें है लहसुन और हरे लाल मिर्च, तो इनको जो है खूब अच्छे से हम कलहार लेंगे। अब ये देखिए बढ़िया सा कलर गया तो अब इनको निकाल लेंगे बाहर। अब इसमें हींग डालेंगे और जीरा आधा चम्मच, और इसको भी तड़कने के बाद हम एक मीडियम प्याज है उसको जो है बढ़िया कट करके फिर उसको भी कलहार लेंगे और इसमें थोड़ी सी अदरक भी उसको भी कलहार लेंगे और दो टमाटर मीडियम साइज़ के उसको भी इसी में डाल दिया और ये हरे मिर्चें। अब थोड़ा इनको पका लेंगे अच्छे से। अब ये पक जाएगा तो इसमें मसाला डाला, हल्दी एक चम्मच, एक चम्मच मिर्चा और ये जीरा पाउडर एक चम्मच और ये चाट मसाला एक चम्मच। तो ये दाल बहुत टेस्टी, बहुत ही बढ़िया बनती है। और थोड़ा नमक, नमक हम पहले भी डाल चुके हैं तो नमक थोड़ा हिसाब ही से डालें। अब ये जो मिर्चें हैं इनको क्या करेंगे, लहसुन मिर्चें को इनको कूट लेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा ही अच्छा आता है। इस तरीके से खूब बारीक बारीक हम इसको कूट लेंगे। ये देखिए ये कूट गया। अब दाल हमारी जो है गल गई। ये देखिए, तो दाल को थोड़ा इधर उधर घुमा देना। और ये दाल में थोड़ा पानी ज़्यादा लगता है इसलिए कि जब थोड़ी ठंडी होती है ना तो जम जाती है। तो इसमें क्या करना है कि ये दाल को हम पलट देंगे, पानी कम होगा तो हम गर्म पानी इसमें डाल के इसको दाल को थोड़ी पतली कर लेंगे। तो इस तरीके से बढ़िया मिक्स करके, अगर आपको लगे कि पानी डालना है तो गर्म पानी डालिए, ठंडा ना डालिए इसमें। तो अब मिला लेंगे इसको। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया बनती है। अब क्या करना है, इसमें हमने एक चम्मच धनिया डाला है, आधा चम्मच गरम मसाला और ये जो हमने कूट के रखा था एक चम्मच वो भी डाला इसमें।
तो आप लोग एक बार ज़रूर बनाइए। आप लोग बना के देखिए, बहुत ही इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगा। और थोड़ा सा हमने इसमें पुदीना भी डाला है, सूखा हुआ। अब तड़का लगाना तो बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए कि घर वालों को खुश करना है ना तो तड़का चाहे घी का हो या तेल का। तो इसमें क्या किया, अदरक डाला और अदरक के बाद हींग और जीरा डाल देंगे इसमें। तो जीरा थोड़ा सा डालना है, पहले भी हम डाल चुके हैं। और दो चुटकी हींग और जो उसको लहसुन को कूट के रखा था, लहसुन मिर्चा, वो एक चम्मच हमने बचा लिया था। अब इसमें डाल के उसको भी फ्राई कर लेंगे बढ़िया। अब लगा देंगे तड़का इस दाल में। घर वाले भी खुश, हम भी खुश। और टेस्ट तो एक नंबर का कि आप खाएँगे तो आप बार बार बनाएँगे इसको। और दुआओं में हमें याद रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। देखिए कितनी बढ़िया और कितनी टेस्टी ये दाल है। अल्लाह हाफिज़।